जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मीतू, हम सबके channel be perfect with Meetu Shubhaayu में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। I hope आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। सो, दोस्तों आज मैं आपके साथ ये makeup look का ट्यूटोरियल शेयर करने जा रही हूँ। और दोस्तों ये makeup look मैंने करा था अपनी ट्वेंटिथ एनिवर्सरी की सेलिब्रेशन पे, जिसका मैंने व्लॉग भी शूट कर लिया है, बहुत जल्दी आपके साथ शेयर करूँगी। तो आज मैं आपके साथ ये makeup look शेयर करने जा रही हूँ। ये परफेक्ट है दोस्तों, आपका ANNIVERSARY CELEBRATION हो, डिनर डेट पे आपको जाना हो, किसी बर्थडे पार्टी में जाना हो, या आपने कोई वेस्टर्न आउटफिट पहना हो उसके साथ आपको मेकअप कैरी करना हो, या फिर आपको न्यूड मेकअप करना हो, या फिर जो हमारे टीनेजर्स हैं उनके लिए भी makeup look बिल्कुल परफेक्ट है। बिकॉज मैंने इसमें फाउंडेशन का यूज़ नहीं करा है। ये ग्लोइंग सा मेकअप, सिंपल सा ईजी सा मेकअप मैंने पॉन्ड्स की बीबी क्रीम से करा है। तो आगे मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दोस्तों ये मैंने कैसे करा है। और आई मेकअप आप देख रहे हैं मैंने बहुत ग्लिटरी सा करा है, लाइट ग्लिटरी सा करा है, बहुत ही सिंपल सोबर सा करा है, इसलिए ये makeup look हमारे टीनेजर्स के लिए भी बिल्कुल परफेक्ट है और जो लाइट मेकअप करना पसंद करते हैं उनके लिए भी बिल्कुल परफेक्ट है। और इसको आप एज अ डे मेकअप भी कैरी कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों फाइनली हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैंने स्किन को अच्छे से प्रेप कर लिया है। इसके बाद मैं एज अ प्राइमर आज यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे पतंजलि का एलोवेरा जेल। मैं इसे एज अ प्राइमर यूज़ करूँगी। ये बहुत अच्छा प्राइमर का काम करता है। दोस्तों मेरे यहाँ गेस्ट आए हुए थे और मैं उनसे बीच बीच में बातें कर रही थी, इसलिए मेरे फेस पे स्माइल आ रही है। तो यहाँ देखिए मैं यूज़ कर रही हूँ अपना कलर करेक्टर। ये है हमारा एस क्यू का कलर करेक्टर है। ऑरेंज मैंने लिया है, इसमें हल्का सा डार्क सर्कल्स को अपने हाइड करने के लिए, और जहाँ मुझे हल्के हल्के स्पॉट लग रहे थे वहाँ पे मैंने इसको अप्लाई कर लिया। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी का कंसीलर लिया है जिसका शेड है ज़ीरो फाइव। इसको मैंने अपने ऑरेंज शेड के ऊपर अप्लाई कर लिया, जिससे कि मेरे बाद में बीबी क्रीम में मिक्स होके एक अलग सा कलर ना बन जाए या ऑरेंज ऑरेंज सा मेरा फेस ना लगे। नेक्स्ट मैंने इस तरह से ऊपर देखते हुए ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अपने सारे कंसीलर को सेट कर लिया। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ दोस्तों स्विस ब्यूटी का real makeup base illuminating primer है ये। इसको मैं क्या करूँगी, अपनी बीबी क्रीम में मिक्स कर लूँगी। और दोनों की क्वांटिटी मैंने आधी आधी ली थी, जितनी क्रीम थी उतना ही मैंने ये लिया था। तो इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके इसको मैं डॉट डॉट करके अपने फेस पे लगा लूँगी। लगाने का तरीका वही रहेगा दोस्तों जिस तरह से हम फाउंडेशन वगैरह लगाते हैं। देखिए मैंने ऐसे ऐसे लगा लिया, फिर इसको पूरा फैला के और अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैंने इसको अच्छे से अपने पूरे फेस पे सेट कर लिया। और देखिए लिप्स के पास जब हम लगाते हैं तो इस तरह से मंकी फेस बनाना चाहिए, जिससे कि फाइन लाइन्स वगैरह नहीं आती है। नेक्स्ट मैंने सेम वही कंसीलर लेके स्विस ब्यूटी का उसको अपने आईलिड पे हल्का हल्का अप्लाई करा है आई का मेकअप का बेस बनाने के लिए। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसको मैंने सेट कर लिया। फिर मैंने यहाँ पे शुगर का लिया है बनाना पाउडर, इससे मैंने अपने कंसीलर को अच्छे से सेट कर लिया है। अब हम करेंगे आई मेकअप। दोस्तों ये किट दुबई की है, मेरी मौसी ने मुझे गिफ्ट करी थी, तो इसको मैं आपको इसका नाम वाम नहीं बता रही हूँ, कोई उसका लॉजिक नहीं है। शेड यहाँ पे मैंने लिया दोस्तों जो थोड़ा डार्क ब्राउन से हल्का सा कम डार्क ब्राउन होता है, वो मैंने लिया है और फिंगर से मैं आज पूरा अपना आई मेकअप करूँगी। फिंगर से भी दोस्तों इस तरह से हम आई मेकअप कर सकते हैं, जल्दी भी हो जाता है और अच्छा भी लगता है जैसे कि आप देख रहे हैं। तो मैंने ब्राउन शेड लिया, बीच में मैंने लिया ऑरेंज शेड जो मेरी ड्रेस में है और स्टार्टिंग में मैंने लिया ये गोल्डन येलो ही गोल्डन शेड है, जो तीनों ही शेड जो हमारे शिमरी थे और इसको मैंने लगा के और तीनों को मैंने अच्छे से मर्ज कर लिया जिससे कि कोई हार्श लाइन ना दिखे, वो भी मैंने फिंगर की हेल्प से ही करा। नेक्स्ट मैं यहाँ पे एस क्यू का बैड एस का ब्लैक काजल ले रही हूँ, जिसे मैंने आई क्लोज करके लगा लिया, जिससे कि मेरी अपर और लोअर वाटर लाइन दोनों में एक साथ लग जाए। फिर मैंने यहाँ पे लिया दोस्तों एन वाई बे का आईलाइनर। मैं यहाँ पे विंग आईलाइनर लगाऊंगी, लेकिन विंग में बहुत ज़्यादा बाहर नहीं निकालूंगी, हल्का सा निकालूंगी और लाइनर में बहुत ज़्यादा बोल्ड नहीं लगाऊंगी, लेकिन मैं लगाऊंगी विंग आईलाइनर, वो भी ब्लैक, क्योंकि मेरा जो आई मेकअप है वो लाइट है और इसके ऊपर जो ब्लैक आईलाइनर है वो एकदम उभर कर आएगा। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया अपनी वेट एंड वाइल्ड की कॉन्टोरिंग पैलेट, जिसमें से मैंने कॉन्टोर शेड लेके अपने मैं चिक्स को कॉन्टोर करूँगी, नोज़ को कॉन्टोर करूँगी, जॉ लाइन को कंटोर करूँगी और फोर हेड को मैं बहुत हल्का सा कंटोर करूँगी, बिकॉज मेरा फोर हेड बहुत ज़्यादा चौड़ा नहीं है तो इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा फोर हेड पे कंटोरिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन अगर आपका फोर हेड चौड़ा हो तो वहाँ पे आप प्रॉपर कॉन्टोरिंग करिएगा, जिससे कि आपका फोरहेड की जो चौड़ाई है वो थोड़ी कम लगेगी। तो यहाँ देखिए फिंगर की हेल्प से मैंने ये कर लिया है। फिर मैंने यहाँ पे शुगर का लिया है ब्लश, इसको मैंने अप्लाई कर लिया है अपने चिक्स पे अच्छे से और अपलिफ्ट करने के लिए। देखिए आप अपलिफ्ट करने के लिए करते हैं तो हम एप्पल ऑफ चीक पे अप्लाई नहीं करते दोस्तों, हम एप्पल ऑफ चीक छोड़ के थोड़ा सा साइड में करते हैं और ऊपर की तरफ ले जाते हैं। इससे क्या है, हमारे जो चीक्स हैं थोड़ा सा फेस है अपलिफ्ट लगता है। नेक्स्ट मैंने अब स्विस ब्यूटी की zero two brown eyebrow pencil ली है, इससे मैंने अपने अच्छे से आईब्रोज को फिल कर लिया और स्पूली की हेल्प से बाद में कॉम कर लिया है, जिससे कि मेरा प्रोडक्ट इवनली स्प्रेड हो जाए। फिर सेम मैंने वही आई शेडो पैलेट से ये वाला कलर जो डार्क ब्राउन सा थोड़ा सा जो मैंने ऊपर अप्लाई करा था अपने आउटर वी पे, उसको मैंने लिया है और नीचे अपने काजल के यानी कि लोअर वाटर लाइन के नीचे मैंने एक हल्का सा समझ करते हुए लगा लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे ली है दोस्तों मेकअप रेवोल्यूशन की blush golden sugar two rose gold palette है, इसमें से मैंने गोल्डन शेड लिया है जिससे मैं अपनी ब्राउ बोन्स को हाईलाइट करूँगी, अपने आइज़ के इनर कॉर्नर को हाईलाइट करूँगी, सेंटर ऑफ नोज़ जिसे आप ब्रिज ऑफ नोज़ भी कहते हैं, क्यूपिड वो ये मैंने फिंगर से ही कर लिया है। और मैं अपने चिन को और सेंटर ऑफ फोरहेड और चिक्स को मैं अपने ब्रश से हाईलाइट करूँगी। दोस्तों हाईलाइटर एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे मेकअप में। तो यहाँ देखिए हाईलाइटिंग हमारी डन हो गई है। इसके बाद मैंने अपने लिप्स पे दोबारा मॉइस्चराइज़र लगाया क्लीन करने के बाद और अच्छे से अपने लिप्स को दोबारा से मॉइस्चराइज़ करा। फिर मैं यहाँ पे ब्लू हेवन का मेकअप सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रही हूँ दोस्तों, और इसको अच्छे से स्प्रे करना है, कोई कंजूसी नहीं करनी है। जब तक हमारा ये ड्राई होगा तब तक हम अप्लाई कर लेंगे अपना मस्कारा। मस्कारा के लिए दोस्तों मैंने लिया है फेसेस कनाडा का यहाँ पे मस्कारा। तो यहाँ देखिए मैंने अपर और लोअर दोनों वाटर सॉरी लैशेस पे मस्कारा अप्लाई कर लिया। सिंगल सिंगल कोट लगाया था मैंने, फेक आईलैशेस नहीं लगाए हैं। आप चाहें तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मस्कारा लगाने से भी क्या है, आइज़ का जो मेकअप है कंप्लीट सा लगता है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया दोस्तों स्विस ब्यूटी की लिपस्टिक, जिसका शेड है एस ज़ीरो थ्री। ये दोस्तों मेटालिक मैट है, नया न्यू लॉन्च है, बहुत ही अच्छा शेड है। अगर आपको कभी कुछ ग्लिटरी मैट मैट लिपस्टिक लगाने का मन हो लाइक मेटेलिक वाली तो आप इस शेड को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बहुत अच्छा शेड है और लॉन्ग लास्टिंग लिपस्टिक है ये और स्मज प्रूफ भी है। तो यहाँ लिपस्टिक मैंने अप्लाई कर लिया है अपने लिप्स पे अच्छे से। तो यहाँ दोस्तों मैं फाइनली रेडी हो गई हूँ। मैंने कानों में पहने हैं अपने लाइक इयरिंग्स नेक में मैंने कुछ भी नहीं पहना है। ये एडी लुक टाइप में है इयरिंग्स स्क्वायर शेप में है। और दोनों हैंड से मैंने पहनी अपनी सिल्वर लुक वाली रिंग्स। एक बात और दोस्तों, आप कोशिश करिए कि जब ज्वेलरी पहनते हैं तो अगर आप सिल्वर लुक की कानों में पहन रहे हैं, गले में पहन रहे हैं तो वैसे आप बैंगल्स या रिंग्स को ट्राई मतलब वेयर कीजिए। ये कि नहीं कुछ सिल्वर लुक में, कुछ गोल्डन लुक में वो और लगती है। तो यहाँ मैंने अपने एडी के सिल्वर लुक के बैंगल्स पहने और दोनों रिंग्स पहनी और गले में कुछ नहीं पहना। और हेयर स्टाइल बहुत सिंपल है, सिर्फ साइड मैंने पार्टिंग करके सारे बालों को एक साइड साइड कर लिया। तो ये था दोस्तों मेरा ट्वेंटियथ ANNIVERSARY CELEBRATION का MAKEUP LOOK, जो बहुत ही क्विक था और बहुत ही ईजी था, जैसे कि मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ और आउटफिट भी मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो ये था दोस्तों हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और जो छोटे से बेल आइकन होता है उसे भी हिट कर लीजिएगा ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिलती रहे। सो दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।